हेलो दोस्तो, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल उप्चारणुसके में हम उप्चारणुसके चैनल में रोजाना एक लिटस्ट वीडियो अपडेट करते हैं अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो आप उप्चारणुसके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को क्लिक करें जिससे आपको हमारे दोरा अपलोड की गई वीडियो सबसे पहले देखने को मिलें सच्चा प्यार मिलने से पहले भगवान देता है ये चार संकेत लाइफ में सचे प्यार और पार्टनर की तलाज तो हर किसी को होती है भले ही आज के जमानी में प्यार के माइने बदल गए हो लेकिन एक बात तो तैह है कि लाइफ में चाहे कितने भी लोग क्यों ना आ जाए उनमें एक ऐसा व्यक्ति जरूर होता है जिसे देखकर आपको ये एहसास होने लगता है कि हाँ यही है वो इनसान जिसके साथ आप अपनी पूरी लाइफ गिज़ार सकते हैं सच्चा प्यार जिसे भी मिलता है उसकी लाइफ खुशनमा हो जाती है कई लोग होंगे जो अभी भी अपने सच्चे प्यार का इंतजार कर रहे होंगे आज हम आपको इस वीडियो में कुछ ऐसे संकेतों के बारी में बताने जा रहे हैं जिन्हें सच्चा प्यार मिलवाने से पहले भगवान आपको दिखाता है यदि यह संकेत आपको भी दिखाई देते हैं तो समझ लीजिए कि आपकी लाइफ में जरूर किसी खास सक्स या आपकी लाइफ पार्टनर की एंट्री होने वाली है नाग नागिन का जोड़ा दिखना मानना जाता है कि यदि आपको नाग नाग इनका जोड़ा एक सांद दिख जाए तो समझ लीजिए कि आपकी लाइफ में बहुत ही जल सचा प्यार और खुश्यां दस्तक देने वाली हैं ये एक ऐसा संकेत है जो आपको किसी खास सक्स से जلदी कनेक्ट करने वाला है ये संकेत एक अटूट प्रेम के और इशारा करता है सपने में हंसों का जोड़ा दिखना सपने शास्त्र में सपनों का बड़ा महत्व बताया गया है कहते हैं कि सपनों में दिखाई देने वाली बहुत सी चीज़ें हमारी असल जिंदगी से संबंद रखती हैं इनी मैंसे एक है सपने में हंसों का जोड़ा दिखना या फिर किसी मोर का दिखना ये इस बात कियों संकेत करता है कि आपके जीवन में जल्दी किसी सच्चे प्रेम प्रसंग के शुरुषात होने वाली है यानि कि आपके जीवन में जल्दी कोई ऐसा व्यक्ति एंट्री करने वाला है जो लाइफ की हर खुशी आपके कदमों में रख देगा दो पक्षियों का दिखना ऐसा माना जाता है कि जब आप किसी लंबी आत्रा पर जा रहे हैं और रास्ते में आपको कोई पक्षिया जानवर का जोड़ा मिलाप करते हुए दिख जाए तो ये एक बड़ा संकेत है कि जल्द ही आपकी मुलाकार किसी खास व्यक्ति से हो सकती है ये घटना आपको आपके सचे प्यार से मिलाने की ओर संकेत करती है मंदिर में चड़ाया फूल का गिरना जो लोग भगवान में आस्था रखते हैं और भगवान की पूजा करते हैं यदि कभी पूजा के दोरान भगवान को चड़ाया फूल उनके सामने गिर जाए तब समझ जाना चाहिए कि ये एक शुप संकेत है बहुत ही जल्द आपके साम जरूर कुछ अच्छा होने वाला है कह जाता है कि पूजा रादना करते हुए फूल का स्वता ही गिरना सच्चे प्यार और जीवन साथी के मिलने की और इशारा करता है दोस्तों अगर आपको हमारे द्वारा दी गई ये सभी जानकारियां पसंद आई हों तो आप उप्चार्ण उसके चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलें